हाय फ्रेंड्स, सबको नमस्कार। आज मैं सबका घर में यूज़फुल वाला एक Inverter और बैटरी और उसका विथ स्टैंड का साथ में unboxing एंड इंस्टॉलेशन लेके आया हूँ। वीडियो शुरू करने से पहले आप लोग से एक छोटा रिक्वेस्ट है, वीडियो बहुत आदमी देखता है लेकिन सब्सक्राइब नहीं कर रहा है। प्लीज़ सब्सक्राइब my channel और बेल आइकन को भी दबा दीजिए। आप लोग के लिए ऐसे ही वीडियोस लेके आते रहूँगा। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। मैं ये ऑफलाइन से लिया था, काफ़ी अच्छा कॉम्बिनेशन है। ये Amaron battery के साथ में Microtek inverter है। Amaron battery का 42 मंथ्स का वारंटी है और Microtek inverter का आ, दो साल का वारंटी है और तीन साल का बैटरी कुछ प्रॉब्लम होता हो तो पीस टू पीस रिप्लेस है। मार्केट में काफ़ी कुछ मॉडल्स है, luminous भी है और एक्साइड बैटरी का भी है। इसका सर्विस काफ़ी अच्छा है। मैं बाइक में भी Amaron का बैटरी यूज़ करता हूँ, काफ़ी अच्छा चलता है, इसी के लिए लिया था। आपको Inverter luminous भी ले सकते हैं, नहीं तो माइक्रोटेक को बेस्ट फेमस कंपनी है, सिंपल सेटअप के साथ में आता है। ये लेड एसिड बैटरी है, इसका वारंटी कार्ड है, वो खुद ही आके घर में इंस्टॉल करके चला गया था। ज़्यादा लंबा वीडियो नहीं है, नौ मिनट के वीडियो टोटल आपको समझ में आ जाएगा कैसे इसका इंस्टॉलेशन होता है, क्या इसका रेंज होगा। और इसका रेंज है आपको पाँच पंखा पाँच लाइट ट्यूबलाइट्स चलाएगा तो ये आठ से लेकर नौ घंटा बता रहा है। और देखते हैं एलईडी लैंप्स होगा तो कम ही होगा। और मैं फिजिकली भी एक बार चेक करके आपको रिव्यू दूंगा। ये चार्ज होने के लिए पूरा बैटरी लगभग छः सात घंटा लग जाएगा पूरा डाउन होने से। ऐसा नहीं है आपको थोड़ा सा आधा घंटा यूज़ किया फिर दोबारा करंट आ गया चार्ज किया तो काफ़ी कम समय में एक घंटे में हो जाएगा। ये इसका नॉब्स है, इसका पहले सील्ड होके आता है। इसका एक मेंटेनेंस भी है, आ, मतलब हर छः महीने में आपका वाटर लेवल देख के डिस्टिल वाटर डालना पड़ेगा। ज़्यादा कुछ है नहीं, सेटअप नहीं है, वो खाली हाथ से निकाल के लगा सकते हैं। अब ये कैप्स खोलने के बाद में एक उसका लेवलिंग का वाटर कम है ज़्यादा करके और वो फिट करेगा। अंदर में वाटर देख सकते हैं, ये डिस्टिल वाटर है, ये नॉब है। यदि वो रेड लाइन के नीचे रेड नीचे आ गया तो आपको वाटर फिल करना, अदरवाइज ज़रूरत नहीं है। ये देख सकते हैं ये पिलर्स दिया हुआ है, अभी अभी ऊपर है। ये कभी कभार चेक करने से चल जाएगा आपको।
వాటర్ ఎంత?
बैटरी काफ़ी वेट है, सेवेंटी के जी का वेट है। दिखने में छोटा दिख रहा है, सत्तर किलो बहुत ज़्यादा होता है। ये इसका स्टैंड है,
తెల్లబడిందంట.
साथ में मैं बात किया था, लेकिन नहीं तो आपको अलग से दिखेगा, अच्छा नहीं दिखता है। ये स्टैंड के अंदर रख दिया था, आपको कहीं भी घर में पोछा वोछा मारता है तो उसको सरका के कर सकते हैं। यदि आप कहीं ऊपर में सेटअप करना चाहता है आपका लिंटल में, उस टाइम ज़रूरत नहीं है, लेकिन ऐसा ओपनली आपको कहीं रखना चाहता है तो आप इसको परचेज करने से अच्छा है। मैं पूरा साथ में लिया था। ये पांच व्हील्स दिया है, ठीक है, सेंटर का व्हील ज़रूरी था, नहीं तो पूरा वेट इसी में रहेगा। ठीक ही लगा प्लास्टिक क्वालिटी, उसमें तो लिखा अठारह सौ है, अब एडिशनल तो लिया नहीं, पूरा बैटरी का साथ ही मैं बात करके आया इन्वर्टर का साथ। काफ़ी वेटफुल बैटरी है। ये Microtek inverter है, इसमें एम आर पी लिखा एट थाउजेंड कुछ, लेकिन ये ओवरऑल रेट डाला हो तो इसमें बिल में इसका रेट डाला पाँच हज़ार करके, बैटरी का तेरह हज़ार करके डाला, और जो स्टैंड है फ्री करके दिया है। ज़रूरत है अभी हर जगह फिर करंट का प्रॉब्लम आने लग जाएगा आपको। सर्दी में इतना ज़रूरत नहीं होता करंट का, पावर कट तो नहीं होता है, लेकिन गर्मी में बहुत कुछ होता है। जब गर्मी में ज़्यादा पावर कट होता है तो इसका डिमांड रेट भी ज़्यादा होता है। ये ऑफ सीजन में लेने से ठीक है बोल के लिया था। ये तार से सिंपल है, एक रेड में फर्स्ट वाले में जोड़ना है और ब्लैक वाला सेकंड वाले में जोड़ना है। हल्का सा इसमें वैक्स नहीं तो ग्रीस भी लगा सकते हैं, मैं ग्रीस लगाने के लिए बोलूँगा। देख सकते हैं स्पार्क आएगा लगाते, देख सकते हैं स्पार्क आया हुआ है। वो कुछ चार्ज होके आया हुआ, ये मैं ग्रीस दिया था, एक्चुअली वैक्स लगाना था, नहीं तो फिलहाल के लिए दिया। इसमें कभी कभार रस्ट आ जाता है, रस्ट आने से आप निकाल के नट बोल्ट को साफ़ कर सकते हैं। अभी ये इसका साइड माउंटेड है, बाहर ये नहीं रहेगा तो ओपनली अच्छा नहीं दिखता है, बच्चे उच्चे भी हाथ उथ लगा सकते हैं, इसलिए इसका पैनल लगाने से सुंदर भी दिखता है और सेफ्टी भी रहता है। खास करके जो लेवल आपको डिस्टिल वाटर का चेक करने वाला वो फाइबर का होता है, कहीं लग गया तो टूट जाता है तो फिर आपको दोबारा उसको परचेज करना पड़ेगा। ये पहले लगाया था, शायद उल्टा लग गया था, फिर दोबारा निकाल के सही लगाएगा। अभी ये सही लगाया। पीछे का साइड ओपन होता है, आपका तार साथ रहता है, वो दीवार में सट जाता है। सामने के साइड आपका ये बंद रहता है।
यहाँ पर मैं हमारा पॉइंट इधर था, इसीलिए ऊपर सरकाया। एक अलग से प्लग था लेना पड़ेगा आपको, नॉर्मल प्लग है चालीस पचास रुपये मिलते हैं, वो भी खुद ही लेके आया। मैं बताया था टोटल कंप्लीट इंस्टॉल करके देना। वो कई आदमी क्या करता है, लाने के बाद इंस्टॉलेशन चार्जेस अलग से लेते हैं, और जब भी लेते हैं तो बात करना भाई टोटल हमको करके चालू करके दे के जाना चाहिए। ये शॉप है विशाखापट्टनम में, गाजुवाका में। मैं इसका एड्रेस चाहिए तो लोकल वाला कोई लेना चाहता है तो इसका नंबर मैं दूंगा। ये Microtek, Microtek inverter का काफ़ी अच्छा नाम है और उसका सर्विस भी अच्छा बता रहा है, इसीलिए मैं लिया था। अभी तार जोड़ दिया है एक सिंगल वायर का, वहाँ से जैसे आपका करंट कट जाता है, यहाँ से जो बाकी जो कनेक्शन दिया हुआ है उसमें पावर जाएगा बैटरी के थ्रू। ये चार्जिंग के लिए। ये लोग यदि आपके घर में इन्वर्टर का वायर नहीं है तो वो भी आके करेगा। ये पीछे मोड से चार्जिंग का हाई लो करने के लिए नॉर्मल आप चाहे तो फास्ट चार्जिंग भी रख सकते हैं। यदि आपका ज़्यादा पावर कट होता है तो इसमें फास्ट चार्जिंग करके फिर दोबारा जल्दी चार्ज हो जाएगा, दोबारा फिर अगले बार लाइट कटेगा तो आपको आसान हो जाएगा।
ఫస్ట్ ఏంటంటే నార్మల్ వచ్చింది సీక్వెల్
हमारा इतना ज़्यादा नहीं कटता है, दस पंद्रह मिनट के लिए कटता है तो मैं इतना नहीं। ये जब चार्जिंग करता है तो इसका इंडिकेटर है, ये ग्रीन दिखते रहता है। ये चार्जिंग होने के बाद में वो बराबर ग्रीन दिखते रहेगा, वो ब्लिंकिंग नहीं होगा। बाकी ये मोड्स के बारे में दिखाया, वो ओवरलोड का क्या, लो बैटरी का क्या, ज़्यादा लोड डालने से वो ओवरलोड का सिंबल दिखाएगा। अभी एक बार मैं मेन ऑफ करके देखते हैं, समय नहीं लिया, तुरंत तो आपका ऑन हो गया लाइट। ये हमेशा ऑन रखना है, ये बटन को कभी बंद नहीं करना। फिर बंद करने से कुछ नहीं होता है, आपका चार्जिंग रुक जाएगा, फिर अदरवाइज आपका जैसे लाइट गया तो इसको ऑफ करना पड़ेगा। यदि फुल चार्ज हो गया तो आप इसको आराम से बंद कर सकते हैं। अभी फुल चार्ज हो गया, अभी ब्लिंकिंग नहीं हो रहा है। चलिए एक छोटा सा वीडियो था, अपलोड कर रहा हूँ। यदि वीडियो अच्छा लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना। सबको नमस्कार।